हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रियंका आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ होम रेमेडीज़ के बारे में। प्रीवियस वीडियो में हमने बात की थी कि खांसी क्यों होती है, क्या कारण है कि खांसी हमें देखने को मिलती है, ये एक सिम्टम है या डिजीज़ है। इन सभी क्वेश्चंस का आंसर हमने प्रीवियस वीडियो में लिया था, लेकिन आज हम उसे कैसे क्योर कर सकते हैं होम रेमेडीज़ के थ्रू। वैसे तो एलोपैथी में काफ़ी इसकी मेडिसिन्स हैं, उनके ऊपर हम यहाँ पर चर्चा नहीं करेंगे। हम यहाँ पर सिर्फ Homeopathy में क्या-क्या हम घरेलू नुस्खे ले सकते हैं, कैसे हम खांसी को क्योर कर सकते हैं, इसके बारे में हम यहाँ पर डिटेल में डिस्कस करेंगे। और आपको मैं बता दूं, जो भी हम यहाँ पर आज होम रेमेडीज़ के थ्रू जो भी नुस्खे देखने वाले हैं वो ना केवल खांसी को क्योर करने के लिए इफेक्टिव हैं, बल्कि अपनी हेल्दी लाइफ को कैसे हम सर्वाइव कर सकते हैं उसके लिए भी वो काफ़ी बेनिफिशियल हैं। अगर हम इन्हें अपनी डेली रूटीन में ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं, डेली रूटीन में इसे अपना सकते हैं, तो ऐसे हमें नॉर्मली जो सर्दी खांसी जैसी कोई भी जो दिक्कत होती है वो नहीं होगी। तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो सेशन। प्रीवियस वीडियो में हमने ये भी बात की थी कि खांसी के थ्रू हमारी जो बॉडी है वो अपने इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करती है, क्योंकि इसके थ्रू जो भी कोई अनवांटेड मटेरियल हमारी बॉडी के अंदर एंटर करता है उसे बाहर रिलीज करने में काफ़ी हेल्पफुल होता है। सबसे पहले अगर हम बात करें हल्दी की, वो भी घर की हल्दी की, तो इसमें पहले क्या-क्या प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं जिसकी वजह से इसका हम यूज़ कर सकते हैं खांसी के दौरान। सबसे पहले तो बात करें इसमें एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ होती हैं, एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ होती हैं, जो कि हमारी इम्यूनिटी को इम्प्रूव करने में काफ़ी हेल्पफुल होती हैं। इसलिए इसे रिकमेंड किया जाता है कि अगर खांसी हो तो उस दौरान हमें घर की हल्दी का यूज़ करना चाहिए। कैसे इसका यूज़ करना चाहिए ये भी आगे देखते हैं। इसके साथ बात करें हनी की। हनी एक काफ़ी अच्छा सोर्स माना जाता है क्योंकि ये एक्ट करता है एंटीऑक्सीडेंट की तरह, या हम बोल सकते हैं कि ये काफ़ी हेल्पफुल होता है हमारी बॉडी में जो भी कोई सेल डैमेज होते हैं उन्हें प्रोटेक्ट करने के लिए due to the free radicals. इसके साथ ही एंटीबैक्टीरियल और एंटी फंगल प्रॉपर्टीज हनी में पाई जाती हैं और सबसे अच्छा इफेक्टिव वे होता है कोई भी जो जर्म्स हैं उन्हें किल करने के लिए हनी का। हल्दी और हनी में क्या-क्या प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं ये तो हमने देख लिया, but at the time of of cough कैसे हम इनका यूज कर सकते हैं। हमें खांसी हो तो घर की हल्दी जो कि रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने में काफ़ी कारगर मानी जाती है और इन्फेक्शन को भी दूर करती है, साथ ही इसमें हीलिंग प्रोसेस भी काफ़ी ज़्यादा होती है जो कि एंटीबायोटिक और एंटी एलर्जिक की तरह काम करती हैं। तो अगर इस हल्दी में हम शहद को मिक्स कर लें, जैसे मान लीजिए एक चम्मच हल्दी का और एक चम्मच हनी का, इन दोनों को मिक्स करके जब हम यूज़ करते हैं तब ये काफ़ी इफ़ेक्टिव होता है।
लेकिन जब भी हल्दी और हनी को यूज़ किया जाए तो ये बिना पानी के इसे यूज़ करना चाहिए। अगर पानी पीने की ज़रूरत ज़्यादा पड़ भी जाए तो हमें थोड़ा सा गुनगुना पानी लेना चाहिए, जिससे कि इसका जो असर है वो जल्दी से हो। और एक बात आपको बता दूं, ये जो होम रेमेडीज़ होती हैं ये रातों रात अपना इफेक्ट नहीं दिखाती हैं, तो इनका इफेक्ट देखने के लिए हमें डेली में इन चीज़ों को रूटीन में लाना चाहिए, जिससे कि ये जो छोटी-छोटी हमारी बॉडी में कोई प्रॉब्लम आती भी है तो ये काफ़ी ईजिली क्योर हो जाए। तो सबसे अच्छा और बेहतर इफेक्ट हल्दी और हनी का ही देखने को मिलता है। इसके अलावा बात करें अदरक वाली चाय की, ये भी काफ़ी इफेक्टिव होती है। अब अदरक में क्या ऐसा होता है? अदरक पहली बात तो अदरक एक वोलेटाइल ऑयल है, इसके साथ इसमें एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं, जो कि हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को इम्प्रूव करने को, उसको बूस्ट करने में काफ़ी हेल्पफुल होता है। और ये जो अदरक है ना केवल हमारी डिशेस में फ्लेवर को ऐड करता है, बल्कि काफ़ी ज़्यादा हमारे हेल्थ इंप्रूव करने में भी ये हेल्पफुल होता है। इसके अलावा इसके और भी काफ़ी बेनिफिट्स हैं। ये भी माना जाता है कि जब भी हम कभी सफ़र करते हैं तो सफ़र करने से पहले हमें अदरक वाली चाय लेनी चाहिए, क्योंकि ये क्या करती है, ये नोजिया और वॉमिटिंग को प्रिवेंट करने में भी काफ़ी हेल्पफुल होती है। और ये जो जिंजर है ये फूड की एब्जॉर्प्शन में भी काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रोल प्ले करती है। इसका इफेक्ट देखने को मिलता है हमारी रेस्पिरेटरी ट्रैक में, इसीलिए इसका यूज़ बताया जाता है जब हमें खांसी हो, सर्दी हो, तब हम इसका यूज़ बता सकते हैं। और जो लोग दूध ना लेना चाहें वो बिना दूध वाली चाय भी ले सकते हैं। अब बात करते हैं लास्ट इफेक्ट की, but not the least, that is the hot water. खांसी के दौरान हमें गर्म पानी लेना चाहिए। अगर इसकी इफेक्ट की बात करें तो ये हमारी बॉडी को हेल्दी रखता है, हाइड्रेटेड रखता है, इवन जो हमारा डाइजेशन है उसे भी इम्प्रूव करता है। गर्म पानी के थ्रू हमारी बॉडी का जो टेम्परेचर है वो भी मेंटेन रहता है। तो इस तरह से हमने देखा कि खांसी को हम कैसे क्योर कर सकते हैं। ये तो हमने बात कर ली कि हमें खांसी के दौरान क्या लेना चाहिए, लेकिन खांसी के दौरान हमें क्या नहीं लेना चाहिए, जैसे कि दूध हो गया, अगर दूध लेना भी चाहें तो उसमें हल्दी मिक्स कर लें, और फास्ट फूड को भी अवॉइड करना चाहिए। तो इस तरह से हमारी जो खांसी है वो धीरे-धीरे क्योर हो जाती है। तो इस तरह से आज की इस वीडियो में हमने बात की है कि खांसी को हम कैसे क्योर कर सकते हैं। अगर वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो, फ्रूटफुल हो, अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर कर सकते हैं। इसके अलावा अगर हमारी चैनल के ऊपर नए हैं तो स्टडी 24 Official चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे कि जब भी हम यहाँ पर न्यूज़ से रिलेटेड, एजुकेशन से रिलेटेड या फिर कोई भी इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जो होते हैं उनसे रिलेटेड जब भी यहाँ पर वीडियो अपलोड करें आपको उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। अब हम मिलेंगे न्यू वीडियो में। So thank you so much.